Sarson तेल के दाम आसमान से जमीन पर। जी हां, sarson तेल की कीमतों में लगातार गिरावट है। देश भर में लगातार बढ़ती महंगाई ने लोगों की मुसीबतें बढ़ा रखी हैं। विपक्ष के लगातार आवाज उठाने के बाद भी सरकार इस ओर ध्यान नहीं दे रही। यह हाल तब है जब crude oil के दाम घट गए हैं, लेकिन फिर भी पेट्रोल डीजल अभी महंगे हैं। इसी कारण बाजारों में हर वस्तु महंगी है। पेट्रोल डीजल के चलते माल भाड़ा महंगा होने से देश भर में sarson के तेल के भाव में भी तेजी देखने को मिली थी, जबकि यूपी में sarson का तेल आसमान से सीधा जमीन पर आ गया है। आज 24 अगस्त को यूपी में sarson का तेल एक सौ सत्तावन रुपये पर खुला, जबकि पिछले चार दिन पहले एक सौ इक्यासी रुपये था। देश के वायदा बाजारों में लगातार महंगाई का तड़का लग रहा है। इसके चलते आम लोग बेहद परेशान हैं। यही कारण है कि बाजारों में sarson के तेल के रेट विभिन्न राज्यों में कम होने का नाम नहीं ले रहे। इसके बावजूद उत्तर प्रदेश में फिलहाल राहत देखने को मिली है। आज 24 अगस्त को यूपी में sarson का तेल महज एक सौ सत्तावन रुपये प्रति लीटर पर खुला है। विशेषज्ञों का कहना है कि आने वाले समय में इसमें और गिरावट बढ़ सकती है। Bureau report, market times TV.